Hey everyone, welcome back to my new video. So friends, फिर से एक बार आप लोगों का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। सो यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ Cooking tips कुछ ऐसे से शेयर करूँगी जिसे आप बिना ट्राई किए बिना रह नहीं पाएंगे। तो दोस्तों चलिए आज मैं आप लोगों के साथ कुछ amazing tips शेयर कर रही हूँ जिसे आप फॉलो करिए एंड अपने kitchen एंड घर के कामों को आसान बनाइए। तो कुछ नए नए tips ऐसे होते हैं जिन्हें हम ट्राई करना चाहते हैं और करने के बाद उसका जो रिजल्ट होता है काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलता है, तो हम वही चीज़ें हमेशा के लिए रूटीन में शामिल कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज कुछ कुछ ऐसे tips हैं जिसे आप कोई ना कोई tips तो ज़रूर ट्राई करेंगे। तो चलिए tips नंबर 1 शेयर करते हैं आप लोगों के साथ। तो यहाँ पे सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं चाय के, क्योंकि हम जब मॉर्निंग में उठते हैं तो सबसे पहले हम चाय ही पीते हैं। तो चाय आज हम कुछ नए तरीके से आप लोगों के साथ शेयर करेंगे बनाने के लिए। तो अभी तक आप लोगों ने ये वाला ट्राई नहीं करा हुआ है तो ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, पतीला रख देना है। उसके बाद आप जितने कप जो है चाय बनाने वाले हैं उसी के अकॉर्डिंग इसमें चीनी ऐड कर देना है। तो मैंने यहाँ पे चीनी डाल दिया हुआ है और मैं चीनी को यहाँ पे सेक ले रही हूँ और चीनी को तब तक सेकूंगी जब तक ये अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाएगा। तो चलिए इसको हम सेक लेते हैं। उसके बाद जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो आगे क्या करने वाले हैं वो भी आप लोगों को दिखाते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे चीनी जो है हमारी गलने लगी है। तो यहाँ पे आपको मीडियम टू लो फ्लेम पे ही करना है, ज़्यादा हाई नहीं करना है, नहीं तो आपका पतीला जो है जल भी सकता है। तो यहाँ पे हमारी जो चीनी है मेल्ट होने लगी है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें अब ऐड कर देंगे चाय पत्ती। चाय पत्ती के डालने के बाद इसको भी हम थोड़ी देर इस तरह से हिलाते चलाते रहेंगे ताकि अच्छे से हमारी जो चीनी और चाय पत्ती है पक जाए। तो चलिए यहाँ पे हो चुका है, बहुत अच्छे से मेल्ट हो जा रहा है। आप लोग देखते हैं कुछ इस तरीके से इसका कलर जो आया हुआ है। तो ये दोनों की सेकाई हो चुकी है, ये आप लोग देख सकते हैं। और इसकी जो खुशबू होती है ना कुछ दूसरे टाइप की होती है, जो कि पीने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। एंड इसे आप ना बना रहे हैं तब से ही आपके पूरे रूम में इसकी जो स्मेल है पूरी की पूरी फैल जाएगी। तो यहाँ पे फाइनल में हो चुका है। तो चलिए इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं पानी। तो यहाँ पे पानी डालने के बाद इसका जो मैंने बनाया हुआ था कुछ इस तरीके से हो जाएगा। तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये धीरे धीरे इसे में मेल्ट होता जाएगा। तो चलिए पानी को हम अच्छे से बॉयल होने देते हैं कुछ इस तरीके से। तो जब तक ये हमारा बॉयल हो रहा है तब तक हम इसमें जो भी चीज़ें ऐड करेंगे उसको डाल ले रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने 3-4 जो है काली मिर्च के दाने ली हुई हूँ, 2-3 लौंग ली हूँ और 2 इलायची ली हूँ। उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा डाल दूँगी अदरक का टुकड़ा। तो यहाँ पे मैं सिर्फ 2 कप ही चाय बना रही हूँ, आप जितना बनाएंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे चीज़ें लेनी है। तो चलिए इसको हम अच्छे से कूट ले रहे हैं। कूटने के बाद हम इसको चाय में डाल देंगे। तो आप इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जो जो आप लोग इसमें डालते हैं वो चीज़ें आप इसमें ऐड कर सकते हैं। बहुत लोग जो है सौंफ का भी यूज करते हैं।
तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। फाइनल में हमारा जो है अच्छे से कूट चुका है। तो चलिए हम इसको भी डाल दे रहे हैं ताकि चाय के साथ हमारी जो ये चीज़ें हैं ये भी अच्छे से पक जाएँ। तो इसमें मैं सारा डाल दे रही हूँ और इधर ही हमारा अच्छे से पक चुका है। अब हमें इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लगभग चीज़ें हमारी जो है पक चुकी हैं। तो चलिए इसमें लास्ट में हम ऐड करेंगे दूध को। तो दूध यहाँ पे हम डाल दे रहे हैं। तो देखिए हमारी चाय जो है गाढ़ी होती जा रही है। इसके बाद हम ऐड कर देंगे इसमें दूध को, और दूध को हमें ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है, बस इसे तब तक बॉयल करना है, बस 2-3 उबाल आ जाए बस, क्योंकि हमें दूध ज़्यादा पकाना नहीं होता है। दूध हमारा पहले से ही पका हुआ रहता है। उसके बाद और हमारी जो चाय थी वो पहले से ही अच्छे से पक चुकी है। तो चलिए इसको हम 2 उबाल आने देते हैं, उसके बाद इसको हम छान लेते हैं। तो यहाँ पे अच्छा खासा हमारी जो चाय है बॉयल हो चुकी है। तो मैंने आज चाय को कुछ अलग तरीके से बनाया हुआ है एंड इसको टेस्ट करिएगा, बहुत ही बेहतरीन होता है। और यहाँ पे मैं निकाल ली हूँ। तो चलिए भाई हमारी तो चाय बनके तैयार हो गई है। बहुत ही प्यारा सा इसका कलर भी आया हुआ है। तो यहाँ मैं विंटर के मौसम में कप को छोड़ दी हूँ क्योंकि मैं विंटर के मौसम में ग्लास ही यूज करती हूँ। एंड मेरा यहाँ पे सेकंड tips है चने को लेकर के। तो भाई जब हमारी चाय बन चुकी है तो उसके साथ हमें कुछ ना कुछ तो चाहिए होगा। तो बहुत लोग जो है कच्चे चने खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चलिए आज हम चने को कुछ अलग तरीके से बनाते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, इसको निकाल लेंगे क्योंकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है सारा का सारा निकल जाएगा। तो चलिए इसको हम अच्छे से पानी को निकाल लेते हैं। जब तक पानी निकलता है तब तक यहाँ पे मैं रख दे रही हूँ पैन को और इसमें मैं डाल दूँगी ऑयल। ऑयल डालने के बाद मैं सारे के सारे चने को इसमें ऐड कर दूंगी। तो भाई आज मैं क्या बनाने वाली हूँ, किस तरीके से आज मैं हरे चने को फ्राई करने वाली हूँ, तो चलिए भाई आप वीडियो में बने रहिए, आपको वो भी देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, चने को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो चना है अच्छा खासा फ्राई हो रहा है, इसके जो कलर है वो भी चेंज होते जा रहे हैं, साथ ही साथ इसमें से कुछ चने जो है फूटना स्टार्ट हो गया है। तो चलिए हमारा चना जो है अच्छे से पक चुका है, इसको हम निकाल ले रहे हैं अलग से प्लेट में। अब आप इसको चाहो तो स्नैक्स वगैरह भी बना सकते हैं। आप इसकी जो है पेस्ट बना लीजिए, उसके बाद इसको आलू वगैरह में मिक्स करके बहुत ही प्यारे से स्नैक भी बन सकती है, जैसा कि मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। यहाँ पे हमारा जो चना है बहुत ही खस्ता तैयार हुआ है, बहुत आराम से खसखस जैसा टूट जा रहा है। तो फिलहाल तो आज मैं इसको ऐसे ही नमकीन की तरह यूज करूँगी। तो इसमें मैं कुछ चीज़ें ऐड कर दूँगी। तो यहाँ सबसे पहले मैं डाल दे रही हूँ चाट मसाला। आपको अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ही इसमें सारी चीज़ें मिक्स करनी है। बहुत चटपटा चाहिए तो आप थोड़े से और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ चाट मसाला हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे मैं रेड चिली फ्लेक्स डालूंगी। इससे क्या होगा, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, थोड़ा सा तीखा तीखा हो जाता है। एंड आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक हमें स्वाद के अनुसार ही चाहिए होगा क्योंकि चने में बहुत ज़्यादा नमक डालेंगे तो खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने नमक को भी डाल दिया हुआ है। अब इसको हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसके ऊपर भुना हुआ जीरा भी ऐड कर सकते हैं, आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग उसको डाल सकते हैं। तो फिलहाल तो हमारा ये बनके तैयार हो गया है चाय के साथ। तो हमारा तो मॉर्निंग का नाश्ता कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। आप लोगों ने ये चीज़ें अभी तक ट्राई नहीं करा हुआ है तो ज़रूर ट्राई करिएगा। एंड कहाँ से देख रहे हैं, अपने नाम और कहाँ से हैं, कंट्री से, उसके साथ ऐड करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए ये चीज़ें हमारी हो चुकी हैं। अब मैंने यहाँ पे अलग से प्लेट में इसलिए निकाल लिया हुआ है, उसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल था वो हमारा जो है प्लेट से अलग हो चुका है। तो फाइनल में हमारा तो सुबह का नाश्ता रेडी हो गया है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट tips की तरफ। तो यहाँ पे हमारी अगली tips है तवे पर के तेल को बाटल में कैसे डालें। तो चलिए बहुत ही आसान सा ट्रिक है, आप इजीली जो है बाटल में डाल सकते हैं तवे पर का तेल को, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। देखो जा रहा है ना, फिलहाल मजाक कर रही हूँ दोस्तों, कोई नहीं। आज मैंने यहाँ पे लिया हुआ है लोहे का तवा। लोहे के तवे पे मैंने डाल दिया हुआ है भरपूर ऑयल, वो भी है सरसों का। उसके बाद इसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ हल्दी को। हल्दी आपको यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में डालनी है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से हल्दी जो है ऊपर आना स्टार्ट हुआ है, क्योंकि ये घर की तेल है तो शुद्ध ऑयल है। तो इसी में मैं ऐड कर दे रही हूँ प्याज के छिलके को, और उसके बाद इसमें मैं ऐड कर दूंगी कुछ लहसुन के टुकड़े को। अब आप लोग समझ रहे होंगे कि ये मैं क्या नई रेसिपी बना रही हूँ। तो भाई आज इसको खाने के लिए नहीं बना रही हूँ, इसको लगाने के लिए बना रही हूँ। तो जैसे कि हम बहुत सारी चीज़ें जो है अपने खाने के लिए तो करते हैं, लेकिन अपने ऊपर जो चीज़ें होती हैं उनको हम इग्नोर कर देते हैं। तो चलिए आज हम बहुत ही बेहतरीन सा चीज़ बनाने वाले हैं घर के ही चीज़ों से। तो यहाँ पे मैंने लहसुन की कुछ कलियाँ एंड उसके छिलकों को भी ऐड कर दिया हुआ है। अब इसको हम क्या करेंगे, खूब अच्छे से पका लेंगे जब तक कि इसका कलर जो है एकदम से चेंज ना हो जाए। तो चलिए मैं अभी आप लोगों को दिखा रही हूँ, एकदम से इसका जो कलर है एकदम से चेंज हो गया है, यहाँ तक कि ब्लैक ब्लैक होने लगा है। आपको ध्यान रखना है, अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं तो आपको लोहे की ही कढ़ाई लेनी है, नहीं तो आप तवे पर भी इस तरीके से कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसको जो है अच्छे से पकाना स्टार्ट कर दिया है, जिससे मैं कम से कम 5 मिनट तक और पकाऊंगी। तो चलिए इसको हम पकने देते हैं और एकदम से हाई फ्लेम पे आप इसको बिल्कुल भी ना पकाइए, आप इसको मीडियम टू लो पर ही पकाइए ताकि ये जो है ना जले ना, अच्छे से इसमें पक जाए। तो चलिए हम इसको पका लेते हैं, उसके बाद आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका कलर जो है ब्लैक ब्लैक होने लगा है और यहाँ पे देख सकते हैं एकदम से ये जैसे ऐसे लग रहा है कि पूरा जल गया है। तो यहाँ पे फाइनल में हमारा हो चुका है। चलिए हम गैस के फ्लेम को बंद करते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे एक छलनी लेते हैं, उसके बाद एक कटोरी में इसको अलग से छान ले रहे हैं।
तो चलिए इसको हम पूरा का पूरा छान ले रहे हैं क्योंकि हमें एक्स्ट्रा उसकी चीज़ें नहीं चाहिए होगी, सिर्फ हमें जो ऑयल है वही चाहिए होगा। तो चलिए इसको हम अलग से कटोरी में इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि एक तो इसको हम ठंडा करेंगे, ऊपर से जो इसके अंदर ब्लैक ब्लैक है ना वो सारे के सारे नीचे बैठ जाएंगे। तो उसके बाद हम इसको एक अलग से शीशी में भी रख सकते हैं। अब इसको हम यूज किस में करेंगे, किस तरीके से करेंगे, चलिए बताती हूँ। तो इसको जैसे कि बहुत सारे जो है ऑयल वगैरह हम मार्केट से लाते हैं, हमने बालों में लगाते हैं और हमारे बाल जो है बहुत ज़्यादा गिरते रहते हैं, टूटने से लगते हैं एंड उसका जो कलर है वाइट होने लगता है, दो मुँहे बाल हो जाते हैं, तो उसमें आप इसको यूज कर सकते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन सा ऑयल आपके बन के तैयार हो गया है। आप इसको हफ्ते में 2 बार अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे आती है अगली tips आलू को लेकर के। तो जैसे कि आलू जो है दोस्तों हम हर चीज़ में यूज करते हैं, जैसे कोई स्नैक वगैरह बनाते हैं, सब्जी बनाते हैं, पूरी पराठा बनाते हैं, तो हर चीज़ में हमें जो है आलू तो चाहिए ही होता है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आलू को बॉयल करते हैं। तो आलू को बॉयल करने के लिए हमें चाहिए होता है पानी। तो पानी में हम इसको बॉयल करते हैं। तो जैसे बहुत सारे जैसे इंडियन जो होते हैं ना, वो आलू जो है चटनी वगैरह के साथ वैसे ही अच्छे से उबाल करके खाना पसंद करते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, आलू का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा भर जाते हैं पानी। तो चलिए आज मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि bina Pani के भी हम आलू को अच्छे से बॉयल कर सकते हैं। उसके बाद आप चाहे पूरी पराठा या स्नैक वगैरह कुछ भी बनाएं, बिल्कुल पानी नहीं रहेगा, बहुत अच्छे से बनेगा। तो सबसे पहले मैंने क्या करा ना, आलू को कट कर लिया हुआ है। यहाँ पे मैंने आलू को बिल्कुल भी छीला हुआ नहीं है। आप पुराने आलू यूज कर रहे हैं ना तो उसको बिल्कुल भी छीलना नहीं है। और जैसे कि नई आलू जो होती है ना, तो हम इसको अच्छे से क्लीन करने लगते हैं तभी इसका जो छिलका होता है उतर जाता है, लेकिन आपको छिलका बिल्कुल भी नहीं उतारना है। तो यहाँ पे मैंने जो है आलू को कट कर लिया हुआ। अब इसमें हम पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक डालने से आलू जो है हमारी अच्छे से गल भी जाती है, साथ ही साथ अंदर तक इसमें जो है भींग जाती है। तो आप चाहो तो इसको वैसे ही चटनी के साथ खा सकते हो, नहीं तो आप कुछ भी बनाओ तो इसमें आलू में आपको नमक पर्याप्त मात्रा में मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे जो है नमक भी ऐड कर दिया हुआ है। अब मैं अलग से यहाँ पे एक बाउल ली हूँ। अब बाउल में मैंने यहाँ पे पानी ले लिया है, तो पानी हमें डालना नहीं है। यहाँ पे मैं एक kitchen टॉवल ली हूँ। kitchen टॉवल ध्यान रखना है आपको, एकदम से आपको साफ़ सुथरा चाहिए होगा। साथ ही साथ आप इसका यूज करे हुए हैं, इससे जो है बिल्कुल भी कलर नहीं निकलने चाहिए, क्योंकि अगर आप नया यूज कर रहे हैं तो उसमें से कलर निकलेगा, तो कलर जो निकलेगा तो खाने की चीज़ों में आप उसका यूज करेंगे तो बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो यहाँ पे मैं पुराना kitchen टॉवल यूज करी हूँ, उसको अच्छे से मैंने क्लीन कर लिया हुआ था। अब मैं क्या करूँगी, अच्छे से टॉवल को गीला करके उसके पानी को निकाल दूँगी। उसके बाद मैं कुछ इस तरीके से आलू के ऊपर इसको रख दूँगी। तो यहाँ पे मैंने आलू के ऊपर इस तरीके से रख दिया हुआ है। हमारा kitchen टॉवल गीला है अच्छे से, फिर भी मैं यहाँ पे थोड़ी सी पानी जो है इस तरीके से छिड़क दे रही हूँ। तो चलिए भैया, हम आज यहाँ पे मैं bina Pani k aaloo को बॉयल कर रही हूँ। उसके बाद अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे मैं लगा दे रही हूँ ढक्कन। लगाने के बाद इसको मैं रख दे रही हूँ पकने के लिए। तो आप 2 सीटी पे 3 सीटी पे जितने देर में आप आलू बॉयल करते हैं आप कर सकते हैं। तो चलिए हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसका प्रेशर जो है निकल चुका है। चलिए इसको खोल के आप लोगों के सामने ही दिखा रही हूँ हमारी आलू जो है उबली हुई है कि नहीं हुई है, क्योंकि मैंने रखते टाइम भी आप लोगों के साथ दिखाया हुआ था एंड निकालने तुरंत जब निकाल रही हूँ तब भी शेयर करा हुआ है। तो यहाँ पे बिल्कुल भी आप लोगों के साथ चीटिंग नहीं हुआ है। अभी आप लोगों को दिखा रही हूँ प्लेट में निकालने के बाद कि यहाँ पे आलू किस तरीके से हुआ है। तो आप बिल्कुल भी ना समझिएगा कि मैंने इसमें पानी ऐड करा हुआ है। आप ट्राई कर लीजिएगा, आपको जो रिजल्ट है सामने मिलेगा। तो यहाँ पे सारे आलू निकाल लिए हुए हैं। अब इसमें पानी की बिल्कुल भी मात्रा नहीं है और आलू हमारी बहुत अच्छे से बॉयल हो चुकी है दोस्तों। तो आप इसको ऐसे ही चटनी वगैरह के साथ खाना पसंद करते हैं तो खा सकते हैं, नहीं तो आप इसका पूरी पराठा कुछ भी बनाइए, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। बहुत ही अच्छा सा इसका टेस्ट भी आएगा। और उसके बाद आपको इसके जो छिलके हैं निकाल लेने हैं। तो यहाँ पे हमारी आलू जो है अच्छे से बॉयल हो चुकी है। तो ट्राई ज़रूर करिएगा। चलते हैं नेक्स्ट tips की तरफ। तो अगली tips है हमारी प्याज को लेकर के। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे प्याज को प्लेट में लेकर बैठी, वैसे ही हमारा बेटा जो है खुशी से झूमने लगा कि चलो मम्मा तो आज जो है पकौड़ी बनाने वाली है। क्योंकि इतने सारे प्याज अगर हम लेके बैठते हैं तो जो कोई भी देखता है तो उसके दिमाग में एक ही चीज़ आती है कि आज तो कुछ ना कुछ चीज़ें मिलेगी, फिलहाल तो कुछ नहीं मिलने वाली है, मैं इसको यूज करूँगी सब्जी में। तो यहाँ पे हम जो प्याज कटने लगते हैं ना, तो ऐसे में क्या होती है, कभी जो है kitchen में काम करते करते हमारे हाथों वगैरह में ऑयल वगैरह लगी रहती है, तो जो हमारी चाकू है इधर उधर फिसल जाती है, तो हाथों में भी लगने का डर रहता है। तो चलिए आज मैं आप लोग साथ शेयर कर रही हूँ प्याज काटने के कुछ अलग तरीके से। अगर आपके पास चॉपर वगैरह नहीं है और आप बारीक से बारीक प्याज काटना चाह रहे हैं तो बहुत ही आसान सा ट्रिक है। आपको यहाँ पे लेना है एक फॉग और उसको बीच में इस तरीके से डाल देना है। तो चलिए यहाँ पे हम अच्छे से इसमें डाल दे रहे हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से हमें इसको कट करना है। तो यहाँ पे मैं प्याज को इस तरीके से फंसाने के बाद साइड साइड इसकी जो है चीरा लगा दूंगी। उसके बाद आप आसानी से स्पून पकड़ करके प्याज जो है बारीक से बारीक कट कर सकते हैं। वीडियो दोस्तों थोड़ा सा लंबा हो रहा था इसलिए मैंने यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया हुआ है। तो आप बहुत ही आसान तरीके से प्याज की कटिंग जो है कर सकते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पे कर लिया हुआ है। इससे दो फायदे होंगे, आपके प्याज जो है बारीक से कटेंगे, साथ ही आपके हाथों में लगने के बिल्कुल चांसेस कम रहेंगे। तो दोस्तों आज मैंने आप लोग साथ जितने भी tips शेयर करा हुआ है, उम्मीद करती हूँ इसमें से पूरे नहीं पसंद आएगा तो एक दो ज़रूर आएंगे। तो उम्मीद यही करती हूँ कि आप लोग अपना कमेंट जो छोड़ेंगे नाम के साथ, जैसे कि मेरी एक फ्रेंड पटना से अपना कमेंट छोड़ी है बट नाम नहीं दी है। तो वीडियो पसंद आए तो आगे भी शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट।